शुक्रुबार की सुबह जब दिल्ली के लोग जगे तो बारिश की हलकी फुहारों ने उनका स्वागत किया सिर्फ दिल्ली ही नहीं NCR के इलाकों सहीत देश के कई हिस्सों में कहीं धीमी तो कहीं समाने बारिश से मौसम ने एक नई करवट ली है इसके पहले उत्तर भारत में पिछले कई दिनों से जारी शीत लाहर के बीच लोगों को नए साल के पहले दिन कड़ाके की सर्दी से कुछ रहात मिली हलाकि कोहरे के कारण हरसाडक और रेल यातायाद बाधित हुआ दिल्ली में नियूंतम तापमान 8.8 डिगरी सल्सियेस रिकॉर्ड किया गया जो समाने से एक डिगरी ज्यादा है इंद्रा गांधी हवाई एड़े पर विमानों का संचालन भी समाने रहा हलाकि कोहरे के चलते 58 ट्रेन प्रभावित हुई उत्तर प्रदेश में विभिन अस्थानों पर हलकी वारिश के बीच कानपूर, लखनओ, गोरकपूर, वराणसी, फैजाबाद, आगरा, बरेली, जांसी और मेर्ट मंडलों में नियूंतम तापमान में व्रधी दर्ज की गई इस दोरान बिजन और जिले का नरजीबाबाद छेत्र पांच डिगरी तापमान के साथ सबसे ठंडा रहा मद्दपर्देश में बारिश होने से तापमान में गिरावट दर्ज की गई राजस्थान में कुछ अस्थानों पर रात के तापमान में कुछ व्रधी होने से लोगों को रहात मिली कोटा, उदैपूर, रावत भाटा और वनस्थली सहीत कुछ छेत्रों में हलकी बारिश भी हुई श्री गंगानेगर में नियुनतम तापमान तीन दशमलों दो डिगरी सल्सेस दर्ज किया गया वहीं सीकर में यह चार डिगरी सल्सेस रहा पंजाब और हर्याणा के लोगों को भी नए साल के पहले दिन शीत लहर से कुछ रहात मिली हर्याणा के भीवाली में नियुंतम तापमान 9 डिगरी सलसियस रहा जो सामाने से 3 डिगरी ज़्यादा है हिसार में नियुंतम तापमान 6 दश्ट मलो 2 डिगरी सलसियस दर्ज किया गया जो 1 डिगरी ज़्यादा है हलाकि हिमाचल प्रदेश में उचाई वाले स्थानों पर ठंड से कोई निजात नहीं मिली है और मौसम शुष्क रहने के बीच निउन्तम तापमान में एक से तिन डिगरी तक गिरावट दर्च की गई उत्राखंड के कुमाईू मंडल के उच्च हिमाली ए छेत्रों में गुरुबार को हिम पाथ हुआ जबकि पिठावरागड में हलकी फुवारों ने नए साल का स्वागत किया इस बीच कुछ दिनों की राहत के बाद काश्मीर घाटी में भी तापमान में गिरावट आई गुल्मर का तापमान शुन्य से 3.4 डिगरी सलसियस नीचे रिकॉर्ड किया गया जबकि कारगिल में तापमान शुन्य से 15.8 डिगरी सलसियस तक नीचे चला गया जो इस मौसम में सबसे कम है बीरो रिपोर्ट डिडी न्यूज